जैहिंदर स्टुडेंट्स मैं हूँ रभिकमार सक्सेना आपका अपना छोटा सा प्यारा चैनल नमबर वन क्लासिस में आपका स्वागत है आज हम Applied Physics 2 के एक नए टॉपिक के उपर चर्चा करने जा रहे हैं जिसका नाम है Acoustic of Building तो यूनिट नमबर वन में अगर आप सिलेबस को देखेगा SBT बिहार जो कि डिपलोमा SBT बिहार का है उसमें लास्ट का जो आपका टॉपिक है यूनिट वन का उसका नाम है Acoustic of Building तो देखिए Acoustic of Building समझने से पहले आपको यह समझना पड़ेगा कि Acoustic क्या होता है क्योंकि जब तक आपको Acoustic नहीं समझ में आगा तब तक आपको Acoustic of Building नहीं समझ में आगा तो आएए हम देखते हैं कि Acoustic क्या होता है So Acoustic का हमने Definition लिखा है A branch of Physics which concerned with the production, control, transmission, reception and effect of sound is called Acoustic देखिए Acoustic का मतलब होता है जिसमें हम जिस branch में अथाथ Physics का वैसा branch जिसमें हम which concerned with the production यानि कि जो हमें production के बारे में बतलाता है control के बारे में बतलाता है, transmission के बारे में बतलाता है, reception के बारे में बतलाता है और उसके effect के बारे में बतलाता है किसके sound का मान लिजिए हम आपसे बोल रहे हैं, मतलब हम आपको पढ़ार रहे हैं तो मेरा sound किस तरह से production होता है उसका हम control किस तरह से करेंगे अठाथ जो है आपको अच्छी रिती से समझ में आजाये आपको साब साब सुनाई पड़े उसका हम control किस तरह से करेंगे उसका हम transmission किस तरह से करते हôm अथात किसी भी sound को एक जगा से दूसरे जगा किस तरह से transmission होता है reception अथात उसको हम किस तरह से ग्रहन करते हैं and effect of sound और उसका क्या-क्या प्रभाव है इन सारी चीजों को हम acoustic में अध्यान करते हैं ध्यान से समझेगा acoustic जो है physics का वो branch है जो की हमें sound के बारे में पूरी जनकारी देता है क्या-क्या जनकारी देता है sound जो है किस तरह से उत्पन होता है sound जो है किस तरह से control किया जाता है sound जो है किस तरह से एक जगा से दूसरे जगा से जगा तक transfer किया जाता है sound जो है किस तरह से reception किया जाता है और sound का क्या क्या प्रभाव है इन सारी चीजों के बारे में हम acoustic के बारे में अधियन करते हैं मान लिजे अगर हम आप से बोलें कि हम जो है आपको जब हमने बोला तो आपको जो है मेरी आवाज आप तक अच्छी रिती से नहीं पहुंच पा रहा है तो क्या क्या जो है उसमें बैरियर भाव जिसके वज़े से आप तक नहीं पहुंच पाया क्या वज़े था तो इन सारी चीजों को हम acoustic में अधियन करते हैं यानि कि acoustic का मतलब आपको साफ रिती से समझ में आ गया acoustic का मतलब sound के बारे में हम सारी चीजों के बारे में हम अध्यन करते हैं चाहे उसका transmission हो, चाहे उसका control हो, चाहे उसका reception हो, चाहे उसका effect हो, चाहे उसका production हो इन सारी चीजों को हम acoustic में अध्यन करते हैं अब आपका topic पढ़ना है acoustic of building एकॉस्टिक ओफ बिल्डिंग तो ध्यान दिजेगा एकॉस्टिक ओफ बिल्डिंग इंजिनियरिंग के छात्रों को क्यों पढ़ना पड़ा आखिर किया जरूरत था किसी भी टॉपी को जवाब पढ़ते हैं तो सबसे पहले आपके माइंड में ये सवाल उठना चाहिए कि म मैं इस टॉपी को क्यों पढ़ रहा हूं मुझे इस टॉपी को पढ़ने से क्या फायदा मिलेगा अगर ऐसा सवाल उठता है तो आप जो है अच्छी रिती से पढ़ाई करने वाले चात्र माने जाते हैं क्योंकि बहुत सारे चात्र जो है ये समझ नहीं पारते हैं कि मैं ये टॉपीक बढ़ा रहा हूं तो आपको क्या फायदा मिलेगा यहां पर जो है बहुत सारे चात्र जो है अभी सिविल के होंगे क्योंकि ग्रूप टू में सिविल को पढ़ना है और ये फर्स्ट यर का सिलेवस है हलांकि सभी ब्रांच को पढ़ना है लेकिन को भी ध्यान रखना है तो चलिए सबसे पहले हम acoustic of building का definition देखते हैं उसके बाद हम आपको importance बताएंगे Acoustic of building building acoustic is the science of controlling noise in building यानि कि acoustic of building जो है वो science है जो कि हमें किसी भी building में noise को control करने के लिए बताता है देखिए माल लिजे आपने घर को बनाया अब उस घर में जब मैं बोल रहा हूँ तो आपको अच्छी रिती से नहीं सुनाई दे रहा है तो क्या क्या वज़ा है किस तरह से हम उसको सुधार कर सकते हैं इन सारी चीजों का अधियन हम एकॉस्टिक ओफ बिल्डिंग में करते हैं माल लिज़े कोई भी एम किया जा सकता है किस तरह से उसको जो है कंट्रोल किया जा सकता है इन सारी चीजों को हम एकॉस्टिक ओफ बिल्डिंग में पढ़ते हैं तो पहला डिफिनीशन देखिएगा क्या लिखा हूआ है बिल्डिंग अकॉस्टिक ओफ बिल्डिंग में हम इन सारी चीजों के बारे में अधियन करते हैं कि किस तरह से उसको कम किया जा सकता है यहाँ पर हमने साफ रिति से रिखा है इस इंक्लूड्स दे मिनिमाजेशन ओफ नौइस ट्रांस्मिशन फ्रों वन स्पेस तु अनदर स्पेस माली जे सौंड जो है नौइस जो है किस तरह से कम किया जा सकता है माली जे हम आपको बोल रहे हैं अगर जो है आप मोबाइल के द्वारा घर पर सुन रहे होंगे हो सकता है आपको जो है अच्छी रिति से नहीं समझ में आ रहा होगा आपके घर में इको होगा आपके घर में रीभबरेशन होगा आपके घर में बहुत सारा चीज जो हो सकता है जिसके वज़ा से आपको अच्छी रिती से समझ में नहीं आ रहा है अब इसको किस तरह से मिनिमाज किया जा सकता है इन सारी चीजों को हम Acoustic of Building में अधियन करते हैं देखिये बिल्डिंग Acoustic are important consideration in design, operation and construction of most building and have significant impact on health and well-being communication ध्यान से समझेगा जो Acoustic of Building में जब हम किसी भी building को बनाते हैं So Building Acoustic are important consideration in design, operation and construction of most building जब हम किसी building को बनाते हैं ध्यान से समझेगा civil engineer के छात्रों जब आप किसी भी building को बनाते हैं तो आपको जो है इस बात को खयाल रखका जो है उसको construction किया जाएगा इस बातों को आपको खयाल रखना पड़ेगा कि जब कोई बंदा या बंद इसमें बात करेगा कोई meeting करेगा किसी तरह का communication करेगा तो उसको अच्छा से सुनाएगा कि नहीं सुनाएगा वो जो है हला के रुप में होगा या policing sound होगा किस तरह से होगा किस तरह से building का design किया जाए इन सारी चीजों को आप acoustic of building में पढ़ते हैं क्योंकि अगर आप जो है आपको अच्छा से sound नहीं सुना रहा है आपको हमेशा हला सुनाई दे रहा है तो ना केबल आपको जो है health पर प्रभाव पड़ता है साथ में साथ आपका communication भी अच्छा से नहीं हो पाता है इसलिए हमने लिखा है ध्यान से समझेगा Construction of most building and have significant impact on health and well-being communication क्योंकि acoustic of sound में यहाँ पर हम इन सारी चीजों के बारे में अध्यान करते हैं किस तरह से किसी भी घर के अंदर में अच्छा से हमें sound सुना सके हमें जो है किसी परकार का noise न हो सके हमें किसी परकार का eco न हो सके माल लिजी किसी किसी के घर में जाते हैं बाड़ा सा hall है कुछ नहीं है MTA वहाँ पर बोलेंगे तो eco होगा irritation फिल होता है दिमाग जो है दम पुरा दम कच-कचा आ जाएगा कहेगा कैसा घर बनाया तो किस तरह से control किया जाता है इन सारे चीज़ों को हम acoustic of building में पढ़ते हैं so acoustic of building के अंदर में आपको बहुत सारा topics है उसको जो है अगले वीडियो लेक्चर में हम discuss करेंगे आज के वीडियो लेक्चर में इतना ही अगर आपको अच्छा लगा तो like किजेगा अपने दोस्तों के बीच में share किजे अभी तक मेरे चैनल को नहीं subscribe किये हैं तो subscribe कर लिजे देगा ताकि regular notification आपको मिलती रहे तब तक के लिए हम वीड़ा लेते हैं जय हिन बंदे मातरम